प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भले ही आम और खास के बीच के फासले को खत्म करने की पुर्जोर कोसिस की हो लेकिन सरकार के नुमाइंदे ही सरकारी आदेशों की धजियां उड़ाने पर लगे हुएं बता दे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने वी आईपी कल्चर को खत्म करते हुए नीली बत्ती का प्रियोग पुर्णता बाधित कर दिया था सर्फ और सर्फ इमजन्सी सेवाओं और फिल्ड यूनिट में किसी अपातकाल के दोरान ही नीली बत्ती वाली गाडियों का आदेश है कई राजियों में या नियम लागु किया गया और सबसे पहले उत्तरप्रदेश के सीख्या योगि आदितनाथ ने वी आईपी कल्चर के इन नियमों को लागु किया वियाईपी कल्चर के इन नियमों के बाबजुद प्रधान मंत्री के कई सांसद ऐसे हैं जो इस कल्चर के मों से बाहर नहीं आ पार हैं जरा इन तस्वीरों को गौर से देखें कानून का मजाक उडाती है ये तस्वीर ये तस्वीर कोई आम सड़क की नहीं है बलकि पुलीस अधिक्षक कारियाले की है जहाँ पर किसी नीजे काम से आई सांसद अंजुवाला ने पुलीस दफतर के अंदर अपनी इन दो कारों को खड़ा किया जिसको देखकर अंदाजा लगाये जा सकता है कि किस तरह से कानून की धजियां खुद कानून के दफतर में उडाई जा रही है इन दोनों ही कारों पर दो दो हूटर उपर की तरफ लगाए गए हैं क्योंकि मैडम सांसद है लिहाजा इनको कारों ही का कोई डर नहीं पुलीस कारीयाले हो न्यायाले हो या भडा समाज हो इनको जरावी फिक्र नहीं क्योंकि ये खुद की ही सिस्स्टम है सवाल फिर वहीं आकर खड़ा होता है कि पीएम और सीएम के आदेश के बाबजूत कानून के रखवाले खास के बीच दूरियों को बाटने की कसमे खाई जाती हैं लेकिन जमीनी हकिकत कुछ और ही बया करती हैं इस मामले पर जब बीजे पी सांसद अंजू बाला से पूछा गया तो देखिए मैडम ने कितनी साफगोई से इसका जबाब दिया है अगर आप मेरे साथ चले एक दिन के लिए तो मुझे भी बहुत ज़्यादा शुक नहीं है लेकिन मेरी मजबूरी है तीन जिले है मेरे पास कानपूर सीतापूर हर्दोई है दस्तर टीवी से सुधीर गांधी की रिपोर्ट दस्तर टीवी से सुधीर गांधी की रिपोर्ट